जय गुरुदेव। और दोस्तों, मेरे चैनल sidh shabar mantra में आपका एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है। और देखिए, आज मैं आपके सामने जो इस वीडियो के माध्यम से जो साधना मैं बताने वाला हूं, वो साधना एक बहुत ही प्रचंड साधना है और इसके द्वारा आप हर प्रकार के अपना कार्य कर सकते हैं। इसके जो प्रयोग हैं इस मंत्र के, इस साधना के, वो मैं आपको साधना बताने के बाद इसी वीडियो में लास्ट में मैं बताऊंगा कि आप इन प्रयोगों को कैसे कैसे कर सकते हैं या आप इस मंत्र से क्या क्या प्रयोग आप कर सकते हैं। तो वो सब मैं आपको साधना के बाद में बताऊंगा। तो इसलिए आपसे विनती है कि वीडियो को पूरा देखना, स्किप मत करना और ध्यान से देखना, ठीक है। तो देखिए, ये हनुमान जी की साधना है shabar mantra से। अब कुछ लोग बोलते हैं कि जी shabar mantra से साधना नहीं करनी चाहिए, या shabar mantra में हाँ, मतलब कि देवता को गाली दी जाती है या कुछ भी कहा जाता है, तो ऐसा इस shabar mantra में नहीं है, क्योंकि shabar mantra में भी कई तरह की चीज़ें होती हैं। कई बार तो shabar mantra ऐसा होता है कि केवल बुलाने के लिए होता है, नॉर्मल shabar mantra होता है। किसी किसी shabar mantra में आन दी जाती है, गाली दी जाती है, तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। वो शक्तियां जानती हैं, वो कोई आम इंसान थोड़ी हैं कि भाई हमने उनको गाली दे दी तो वो रुष्ट हो गई। वो जानती है कि ये मंत्र सिद्ध कर रहा है और इसको बुलाना है मुझे, जबरदस्ती ये मेरे को बुलाएगा, इसलिए ये ऐसा कर रहा है। वो इस चीज़ को जानती हैं, तो इसलिए वो आती हैं। तो ऐसा कोई दोष नहीं लगता इसमें, ठीक है। तो आज जो मैं साधना आपको बताने वाला हूं वो हनुमान जी की साधना है और हनुमान जी को बुलाने का shabar mantra है कि हनुमान जी को बुला करके किस प्रकार से आप कोई भी कार्य करवा सकते हैं। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, कैसे आपको साधना करनी है, मंत्र कौन सा है, वो मैं सब इसी वीडियो में आपको पूरी तरीके से समझाऊंगा, ठीक है। अब आपको क्या करना है कि सबसे पहले आपको इसमें दो चीजों की जरूरत होगी। एक तो हनुमान यंत्र जो कि ताबीज के आकार का होगा, और दूसरा या तो रुद्राक्ष की माला या लाल मूंगे की माला, इन दोनों में से कोई सी भी माला हो वो चलेगी। ये दोनों चीजें मंत्र सिद्ध और प्राण प्रतिष्ठा युक्त तो होनी चाहिए, ठीक है। अब आपको क्या करना है कि किसी भी मंगलवार के दिन, किसी भी मंगलवार के दिन या तो आप सुबह में, जैसे कि आप पाँच बजे छः बजे इस वक्त भी साधना कर सकते हो इसको, और या फिर रात्रि में, रात्रि में सात बजे, आठ बजे, नौ बजे, दस बजे, किसी भी टाइम, इतने टाइम इसकी साधना आप कर सकते हैं। और ये जो मंत्र है ये हनुमानजी को बुलाने का मंत्र है। हो सकता है कि वो आपको दर्शन भी दे दें। और इस मंत्र के प्रयोग भी अच्छे प्रयोग हैं। कोई भी कार्य आप इस मंत्र से कर सकते हैं, ये आप समझ लेना, चाहे वो आपका वशीकरण हो, चाहे वो उच्चाटन हो, चाहे वो शांति कर्म हो, किसी का रोग खत्म करना हो, किसी का किया कराया खत्म करना हो, या अपनी सुरक्षा करनी हो, केवल एक ही मंत्र से आप सारे कार्य कर सकते हैं। अब मैं इसकी साधना विधि मैं आपको बता देता हूं कि इसकी साधना आपको कैसे करनी है। तो देखिए, टाइम मैंने आपको बता दिया है और आप बिल्कुल एकदम साफ शुद्ध होकर के, क्योंकि ये साधना जो है शुद्धता बहुत ज़्यादा चाहती है, हनुमान जी की साधना। साफ शुद्ध होकर के स्नान करके और अपने पूजा के कक्ष में बैठ जाएं जा करके। इतने आप साधना करेंगे, इतने पूजा के कक्ष में कोई भी दूसरा व्यक्ति नहीं आना चाहिए। उसके बाद चाहे भले ही कोई चला जाओ कक्ष में, लेकिन उस वक्त नहीं आना चाहिए, ठीक है। सबसे पहले एक आपको चौकी बिछानी है। चौकी के ऊपर लाल रंग का वस्त्र बिछा लें और लाल रंग का आपका आसन होना चाहिए। और अगर लाल रंग की धोती पहन लें या कपड़े पहन लें तो बड़ी अच्छी बात है। शुद्ध देसी घी का दीपक एक जलना चाहिए, अगरबत्ती या धूपबत्ती जो भी है वो भी जलाएं। लाल रंग के पुष्प ले लें और थोड़ा सा मिष्ठान ले लें, जैसे कि बताशा हुआ या चूरमा हुआ या गुड़ हुआ, कुछ भी भोग लगाने के लिए, ठीक है। और लाल रंग का सिंदूर। आपको सबसे पहले क्या करना है कि अपना गुरु पूजन करना है। आपके गुरु जी की तस्वीर होनी चाहिए। अगर गुरु नहीं है तो भगवान शिव को गुरु मान करके साधना कर सकते हो। भगवान शिव को गुरु मान करके कि भाई भगवान शिव मेरे गुरु हैं, और साधना कर सकते हो आप।
उसमें आपको क्या करना होगा कि जो अगर आपके गुरु हैं तो गुरु मंत्र आपके पास है तो आपको केवल अपने गुरु का पूजन करना है। पंचोपचार पूजन। अब पंचोपचार में क्या होता है कि दीपक जला लिया आपने, तो एक बार गुरु मंत्र बोला और दीपम दर्शयामि, तो हाथ से इशारा कर दिया दीपक की तरफ से। ऐसे ही धूप की तरफ से इशारा कर दिया तस्वीर की तरफ गुरु मंत्र बोलने के बाद, और टीका लगा दिया, पुष्प चढ़ा दिए और थोड़ा सा मिष्ठान चढ़ा दिया, तो ये पंचोपचार पूजन हो जाता है। तो ऐसे ही आपको पंचोपचार पूजन करना है और अपने गुरु मंत्र की कम से कम एक माला का आपको जाप करना है और गुरु जी से मन ही मन आज्ञा लेनी है कि गुरु जी मैं ये साधना कर रहा हूँ और इसमें मुझे पूर्ण सफलता मिले। तो इस प्रकार से गुरु पूजन करना है। अगर गुरु नहीं है तो शिव का पूजन भी आप इसी प्रकार से करेंगे और ओम नमः शिवाय मंत्र का आपको जाप करना है। ज़्यादा नहीं, एक माला का आप जाप कर लें ओम नमः शिवाय का। इसके बाद आपको क्या करना है, इसके बाद आपको भगवान श्री राम का पूजन करना है। ऐसे ही पंचोपचार पूजन भगवान श्री राम का करेंगे और राम मंत्र की एक माला मंत्र का आपको जाप करना है। राम रामाय नमः जो मंत्र है वो इस प्रकार से है, राम रामाय नमः। इस मंत्र का एक माला जाप कर लें या पांच मिनट बैठ के जाप कर लें ध्यान लगा करके, और उनसे प्रार्थना करें ये हे प्रभु, ये हनुमान जी महाराज आपके दूत हैं और मैं इनकी साधना करने जा रहा हूं, ऐसा है आपसे विनती है कि आप इसमें मेरी सहायता करें और मुझे सुरक्षा प्रदान करें। तो भगवान राम से जब आप सुरक्षा मांगेंगे तो हनुमान जी तो ऐसे ही शांत हो जाएंगे, ठीक है। तो भगवान श्री राम का पूजन करने के बाद फिर आपको हनुमान जी का पूजन करना है और जो आपने यंत्र, जो ताबीज के आकार का यंत्र है, वो किसी भी प्लेट में आपको थोड़े से लाल रंग के पुष्प रख लें उसमें, या पंखुड़ियाँ या पीले रंग के जैसे भी हों आपके पास, और उन पर उसको स्थापित कर देना है यंत्र को। और फिर हनुमान जी का आपको पूजन करना है, पंचोपचार पूजन। ऐसे ही आपको ओम श्री हनुमते नमः, इस तरीके से दीपम दर्शयामि, धूपम दर्शयामि, और उनको टीका लगाएं सिंदूर का, पुष्प चढ़ाएं और थोड़ा सा मिष्ठान चढ़ाएं। इस प्रकार से जब आप नॉर्मल ये छोटा सा पूजन कर लें तो फिर आपको, और हाँ एक चीज और मैं आपको इस चीज में बता देता हूं कि ये जो पूजन है ये आपको प्रतिदिन करना है। ऐसा नहीं है कि एक दिन कर लिया, ये पूजन आपको प्रतिदिन करना है जितना मैं बता रहा हूं। क्योंकि कई लोग मेरे से पूछते हैं कि जी पूजन एक ही दिन करना है या फिर रोज करना है, तो इसलिए मैं आपको बता रहा हूं पहले ही कि ये प्रतिदिन आपको पूजन करना है। और हनुमान जी से प्रार्थना करें कि हे प्रभु, अगर कोई मुझसे गलती हो जाए साधना में तो आप मेरी गलती को क्षमा करें, ठीक है। और फिर रुद्राक्ष की माला से या मूंगे की माला से पांच माला मंत्र का आपको जाप करना है, पांच माला। अब मंत्र आपको कौन सा जपना है वो मैं आपको बता देता हूं। मंत्र इस प्रकार से है: जय हनुमान, बारह बरस का जवान, हाथ में लड्डू मुख में पान, हाक मारत आए बाबा हनुमान, मेरी भक्ति गुरु की शक्ति, फुरो मंत्र ईश्वर वाचा। ठीक है, तो ये जो मंत्र है इस मंत्र का आपको जाप करना है पांच माला का, और इक्कीस दिन तक आपको लगातार जाप करना है। ये इक्कीस दिन की साधना है। इक्कीस दिन में हो सकता है कि आपको तरह तरह के अनुभव आए। अब वो अनुभव कैसे हो सकते हैं कि ऐसा लगे कि कोई कमरे में घूम रहा है, कोई वानर आ गया है आपके छत पर, या रात्रि में कोई व्यक्ति आपके ऊपर बैठा है, या कुछ कोई शक्ति घूम रही है चारों तरफ। इस तरीके से आपको अनुभव आ सकते हैं, तो डरने की आवश्यकता नहीं है। जब भी आपको कोई डरावने अनुभव आए तो फिर उस वक्त आपको क्या करना है, उस वक्त आप भगवान राम का नाम लें, केवल इस मंत्र का जाप शुरू कर दें, राम रामाय नमः, तो आपका कुछ बिगड़ ही नहीं सकता है, बिल्कुल भी। किसी भी प्रकार से कोई भी शक्ति आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकती है। जब आपको दिखाई दे कि भाई हाँ, इस वक्त कुछ शक्ति है कि जो मेरे बहुत ज़्यादा करीब है और मुझे कुछ लग रहा है ऐसा कि कहीं कुछ गड़बड़ ना हो जाए, तो इसलिए उसी वक्त फिर आप राम रामाय नमः इस मंत्र का जाप शुरू कर दें, बस। अब हो सकता है कि इक्कीसवें दिन आपको हनुमान जी के दर्शन भी हो जाएं। अगर दर्शन हो जाते हैं तो बड़ी अच्छी बात है, तो उनको आप प्रणाम करके और आशीर्वाद लें।
उसके बाद अब आपको अगर दर्शन नहीं भी होते हैं तो तब भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, मंत्र तो आपका सिद्ध हो ही जाएगा। हनुमान जी जब भी आप इस मंत्र का पांच बार जाप करोगे या ग्यारह बार जाप करोगे तो वो आएंगे ही आएंगे, क्योंकि आप इसमें बुला रहे हो उनको। इस मंत्र में साफ साफ है कि हाँ कुमारत आए बाबा हनुमान, यदि आपने आवाज दी है तो वो आएंगे, आना पड़ेगा उनको, और आपकी जो समस्या है उसको वो समझ जाएंगे और सॉल्व करके ही जाएंगे। ठीक है, तो ये साधना आपकी उस वक्त वहां पर कंप्लीट हो जाती है। और जब आपकी इक्कीस दिन की साधना संपन्न हो जाए तो उसके बाद जो आपने यंत्र रखा है, जो ताबीज के आकार का है, उस यंत्र को लाल धागे में पिरो करके अपने गले में धारण कर लें। ठीक है, जिससे कि आपकी हर वक्त सुरक्षा होती रहे और एक suraksha kavach आपके गले में धारण रहेगा। और आपको एक चीज़ का ध्यान जरूर रखना है कि ब्रह्मचर्य व्रत का पालन आपको जरूर करना है। इसमें ब्रह्मचर्य आपका खंडित नहीं होना चाहिए, बिल्कुल भी नहीं टूटना चाहिए। किसी भी दूसरी स्त्री, पराई स्त्री, अपनी स्त्री या किसी की बहन बेटी कोई भी हो, उसको एक समान माँ का दर्जा देना है आपको। उनके पैरों पर नजर होनी चाहिए। इसमें ये खास नियम है, भले ही आप कैसे भी घूमो, कहीं भी रहो, कुछ भी करो, लेकिन इस चीज को ध्यान रखना है कि गलत विचार आपके मन में नहीं आने चाहिए। किसी के प्रति संभोग की इच्छा, किसी के प्रति कुछ ऐसी इच्छा, और ये इच्छाएं आपके अंदर बल बल पड़ेगा इन इच्छाओं में, क्योंकि आप हनुमान जी की साधना कर रहे हो और वो खंडित करने की कोशिश करेंगे, बल पड़ जाएगा इन चीज़ों में कि आपके अंदर बहुत तीव्र इच्छा उठेगी, लेकिन आपको दबाना है उस चीज़ को। आपको अपने मन वचन कर्म इन चीज़ों से पवित्र रहना है, किसी को बुरा नहीं बोलना है, झूठ नहीं बोलना है। ये सब चीज़ें आप ध्यान में रखें जो एक साधना में जरूरत पड़ती है जिन चीज़ों की। और जब आपकी ये साधना पूर्ण हो जाए तो अब आपको प्रयोग कैसे करना है। मान लिया आपको कोई भी समस्या है, किसी भी प्रकार की कोई भी समस्या है, तो आपको करना क्या है, उसमें केवल संकल्प लेना है। इसी तरीके से आपको चौकी सजानी है, इसी तरीके से आपको बिल्कुल सेम यही तरीका है जो पूजन का है, इसी तरीके से आपको पूजन करना है। और पूजन करने के बाद फिर आपको संकल्प लेना है। बस इसमें एक यही अंतर है कि आपको संकल्प लेना है। संकल्प कैसे लेना है, एक पुष्प रखेंगे हाथ में और जल रखेंगे थोड़ा सा, और आपको संकल्प लेना है कि मैं अपना नाम बोलना, अपने पिता का नाम बोलना, अपना गोत्र बोलना कि मैं इस कार्य के लिए, अपना कार्य बोलना कि इस कार्य के लिए आपका ये मंत्र जप कर रहा हूं और इसमें मुझे पूर्ण सफलता मिले।
और उसको आपको पृथ्वी पर छोड़ देना है। और उसके बाद फिर आपको पांच माला का ही आपको इस मंत्र का जाप करना है और अपने मन के अंदर ये भावना लानी है, जो आपका कार्य है कि ये कार्य मेरा सॉल्व होना चाहिए, इस कार्य ये कार्य मेरा हल होना चाहिए, या ये कार्य ऐसे होना चाहिए। अब कार्य आपका कोई भी हो सकता है इसमें, लेकिन किसी व्यक्ति को मारण प्रयोग मत करना, क्योंकि हनुमान जी सात्विक देव हैं। इसलिए आपसे विनती है कि किसी का मारण प्रयोग इससे ना करें, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि साधना में गलती सबसे होती है। अगर आपसे कोई गलती हो गई तो हनुमान जी आपको भी ठोक देंगे, फिर आपको भी नहीं बख्शेंगे वो, ये मैं आपको बता देता हूं। तो इसलिए आप ये चीज ध्यान रखना कि किसी भी सात्विक शक्ति से आप कभी भी कोई मारण प्रयोग ना करवाएं, वरना ये बहुत गलत होता है, किसी भी व्यक्ति को मार देना या किसी के ऊपर कोई भी क्रिया कर देना। हाँ, कोई सात्विक क्रियाएं हैं, किसी किसी को कोई परेशानी है, किसी को कोई रोग है, किसी को किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम है, या किसी के ऊपर भूत प्रेत लगा है, तो उसको झाड़ा दे सकते हैं इससे, इसी मंत्र से, तो बिल्कुल ठीक हो जाएगा। और पांच माला जाप करोगे तो आप देखोगे कि आपका कार्य कुछ ही दिनों में बहुत जल्दी हो जाएगा और वो कार्य हंड्रेड परसेंट होगा ही होगा। अगर आपको कोई साधना कर रहे हो आप, आपको सुरक्षा चाहिए, आप इस मंत्र को सिर्फ एक बार एक बार बोल देंगे तो आपको सुरक्षा प्रदान हो जाएगी। कोई भी शक्ति आपका कुछ भी नहीं बिगाड़ सकती है। पांच बार मंत्र जाप करके अपने चारों तरफ गोला मतलब कि एक suraksha घेरा खींच लेंगे, लोहे की कील से, किसी भी चीज से, तो उस घेरे के अंदर कोई भी नहीं घुस सकता है, क्योंकि हनुमान जी वहां पर आकर के खड़े हो जाएंगे। तो इसलिए ये साधना बहुत तीव्र साधना है और ये shabar mantra बहुत अच्छा shabar mantra है। इसमें कोई हनुमान जी को गाली नहीं दी गई है, किसी भी प्रकार का कोई भी इसमें ऐसी चीज नहीं कही गई है कि हनुमान जी को उससे कोई प्रॉब्लम हो। ये मंत्र इसलिए बहुत शक्तिशाली भी है, आपके हर प्रकार के कार्य करेगा। कहीं भी आप फंस जाएं, किसी भी स्थिति में हो, सिर्फ मंत्र जाप शुरू कर दो, ये आप पूर्ण रूप से सुरक्षित हो जाओगे, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। ठीक है, तो देखिए ये मंत्र मैंने आपको, साधना मैंने आपको पूरी बता दी है, मंत्र भी मैंने आपको बता दिया है और प्रयोग भी मैंने आपको बता दिए हैं। अब करना आपका काम है। तो इसलिए अब मैं वीडियो को यहीं पर समाप्त करता हूं। तो मेरे साथ बोलिए, बोलिए वीर बजरंगबली हनुमान जी महाराज की जय, बोलिए मेरे परमहंस गुरुदेव की जय।